चमपवत जिले के नैपाल सीमा से लगे चमदेवलक शेत्र में तीन दिवसिये चैतोला मेले के मुखे पर परचमु देवता की शुभायात्रा निकाली गई जिसमें हजारों की संख्या में लोग शामिल हुए और डोले के दर्शन कर पूजन किया चैतर नवरात्र के अवसर पर आयोजित होने वाले इस मेले का इतिहास महा भारत कालीन पांडवों के अग्यात्वास से जुड़ा बताया जाता है मेला समिति के अध्यक्ष हरक सिंग भंडारी ने बताया कि द्वापर में पांडवों के अग्यात्वास के दोरान इस मंदिर का निर्मान करवाया गया था उनने बताया कि यहां तीन दिवसी मेले का आयोजन किया जाता है मुखे मेले में बारा गाउं के जत्थे ने चमु देवता का डोला और शुभायात्रा निकाली चौपता नौल्टुक्रा बस्कुनी जागिंडी के जत्थे आके चमु वावा के मंदिर की प्रक्रमा करते हैं मानित है कि अग्यात्वास के दोरान पांडवों ने यहां रहकर मंदिर का निर्मान कर आया था इस्थाने शेर सिंग भंडारी के अनुसार मानिता है कि पांडवों के अग्यात्वास के समय एक शेत्र में दैत्तिका आतंक था उसके आतंक से मुक्ति के लिए चमु देवता से प्रार्थना की गई थी इसके बाद चमु देवता ने बकासुर का वद कर दिया था तब से ही यहां चैत्र नवरात्र के मौके पर मेले का आयोजन किया जाता है नैपाल सीमा से लगे होने के कारण इस इमान तक शेत्र का सबसे बड़ा मेला है मेले में व्यापारिक गतिविदियों के लिए स्थानिय लोगों के साथ ही नैपाल से भी लोग यहां पहुँचते हैं बहुत लंबे समय से मेला व्यापारिक गतिविदियों का केंदर भी बना हुआ है में यहां पर बहुत से लोग बेश वी यहां हमारे जो बहार हमारे परवाशी लोग रहते हैं और रहा से नेपाली नमार नमारे मित राष्ट राष्ट से भी यहां पर आते हैं क्योंकि वहां समन का भाव हुनके कारण यहां पर एक ब्याफार के रूपे भी यहां लोग महतु देते हैं